स्वागत करता हूं दोस्तों मैं आप लोगों का आज के मैं इस अपने नए वीडियो में। तो आज के वीडियो में बताऊंगा कि handstand kaise करते हैं। handstand के एक एक मोमेंट्स, एक एक टॉपिक के बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक हमारे साथ और देखते हैं कौन कौन handstand जल्दी से सीख पाता है, कर पाता है। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं बता दूं कि अगर आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। तो हम बढ़ते हैं वीडियो में अपने पहले स्टेप्स, पहले मोमेंट्स के साथ। तो हम कुछ इस तरह से वाल देखेंगे, किसी दीवार पे हम उस पे अपने लेग्स को अप करेंगे। अगर आपके हैंड्स में पावर नहीं तो प्लीज़ आप पहले पुशअप्स लगा सकते हैं। handstand करने के लिए हाथों में ताकत की ज़रूरत है। हमारा पहला स्टेप दोस्तों कुछ इस तरह से होगा, जो कि वीडियो में आप मैं आप लोगों को करके दिखाने जा रहा हूं। तो इसको देख के आप कर सकते हैं। अगर आप लोगों से ये वाला स्टेप नहीं हो पाता है तो आप अपने हेड को लेन पे रख के, यानी कि ज़मीन पे रखते अपने लेग्स को वाल में टच कर सक, कर सकते हैं। तो वो वाला काफ़ी ईजी है इससे। तो दोस्तों हम ये मोमेंट से स्टेप करके हम अपने हम अपने कैपेसिटी के अकॉर्डिंग जितना हो सके उतना हम ऊपर होल्ड करेंगे वाल में ही। इससे क्या होगा कि हमारे handstand में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा, हमें handstand करके होल्ड करने का प्रैक्टिस होगा। तो हमारा पहला स्टेप कुछ इस तरह होगा। बहुत ही अच्छा स्टेप ये handstand के लिए बेस्ट है। अगर दोस्तों आप लोगों को handstand जल्दी से सीखना है तो प्लीज़ ये वाला स्टेप इससे इसको ज़्यादा से ज़्यादा करें। इससे हमारे handstand में बहुत हेल्प मिलता है handstand करने में। तो दोस्तों प्लीज़ इससे ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए अपने घरों में। मैं आप लोगों को फिर से ये करके दिखा दे रहा हूँ। इसका सेट हमें तीन टाइम थ्री टाइम करना है, तो हमको सेट कंटिन्यू रखना है। इससे हमारे हैंड्स में, हमारे शोल्डर्स में पावर आएगा और हमारा जो बैलेंसिंग लेवल है वो बढ़ेगा। तो दोस्तों प्लीज़ इसे अपने रूटीन में, एक्सरसाइज रूटीन में ज़्यादा से ज़्यादा इसको करें। अगर आपको handstand जल्दी से जल्दी सीखना है तो प्लीज़ ये ज़्यादा करें। तो दोस्तों हम बढ़ते हैं अपने अगले स्टेप में, अगले मोमेंट्स में। उसके लिए हमें लेग्स को अप करके हमें ऊपर में किक करना है, एक सेकेंड या दो सेकेंड होल्ड करना है, उसके बाद हमें नीचे आ जाना है। तो वीडियो में मैं करके आपको बता रहा हूँ और आप उसको फॉलो करें और handstand जल्दी से जल्दी सीखें। ये स्टेप करने से दोस्तों हमें क्या हुआ कि हमें आइडिया मिलेगा handstand hold kaise करते हैं और लैंड kaise करते हैं, नीचे कैसे आते हैं। तो ये भी हमारे handstandworkout के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। तो दोस्तों प्लीज़ इसे भी फॉलो करें। हमारे द्वारा बताया गया हर एक वर्कआउट, हर एक स्टेप बहुत ही क्लियर होता है। अगर दोस्तों ये भी आपसे नहीं हो पा रहा है तो आप किसी को आगे खड़ा करके किसी भाई या अपने फ्रेंड्स का हेल्प भी ले सकते हैं। एक सेकेंड दो सेकेंड होल्ड करके फिर नीचे चला जाना है। उससे हमें बहुत आइडिया मिलता है हमें handstand करने में।
तो इसी के साथ दोस्तों बढ़ते हैं हम आप अपने अगले स्टेप में, अगले मोमेंट्स में। हमारा अगला स्टेप होगा, हम अपने सिर को, अपने हेड को ज़मीन पर रखेंगे और अपने हाथों को भी दोनों सिर के साइड में दोनों हाथों को भी ज़मीन पर रखेंगे और अपने लेग्स को अप करेंगे। ये भी हमारे शोल्डर्स और हमारे नेक, हमारे गर्दन के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वो हम स्ट्रॉन्ग होता है। अपने कैपेसिटी के अकॉर्डिंग आप इसे जितना चाहें उतना होल्ड कर सकते हैं दोस्तों। तो आप देख के ये कर सकते हैं अपने घरों में आसानी से, बिना किसी gym जाए, बिना किसी हेल्थ हेल्थ। उसके बाद दोस्तों हम अपने लेग्स को ओपन करेंगे, इससे हमारे बॉडी में बैलेंस का कैपेसिटी और ज़्यादा होता है और हम होल्ड handstand कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में बताए गए एक एक हमारे वर्कआउट मूवमेंट्स को आप फॉलो कीजिए, अपने डेली के वर्कआउट रूटीन में डालिए और प्रैक्टिस कीजिए handstand का दोस्तों, ज़रूर होगा ये। तो दोस्तों वीडियो आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों को किस तरह के बॉडी के किस फिटनेस से रिलेटेड कौन सा वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट ज़रूर करें, हम ज़रूर कोशिश करेंगे उस पर वीडियो बनाने। तो इसी के साथ दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.